नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel S M education and information में। आज हम राजस्थान की कला एवं संस्कृति के बारे में चर्चा करेंगे। तो चलते हैं, शुरू करते हैं। दोस्तों, आज जो हम चर्चा कर रहे हैं वह माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान की नई जो एनसीईआरटी की पुस्तकें हैं उन पर आधारित हैं। राजस्थान में कला एवं संस्कृति। राजस्थान की उल्लेखनीय सभ्यताएं आहड़, कालीबंगा, पचमता, बागौर, गिलुंड, ओजियाना आदि।
खुदाई से प्राप्त अवशेषों से यहाँ की कला के क्रमिक विकास को सहज ही समझा जा सकता है। सुरक्षा एवं जीवन उपयोगी साधनों को ध्यान में रखते हुए प्राय नदियों, तालाबों व पहाड़ों या उनके बीच गांव बसाए जाते थे। नगर या कस्बों की बसावट सुनियोजित होती थी। नागदा, चीरवा, कल्याणपुर आदि कस्बे घाटियों, पहाड़ियों या जंगल से घिरे स्थान में बसाए गए। नगर में मंदिर, महल, भवन, परकोटा, जलाशय, सड़कों की व्यवस्था होती थी, जैसे देलवाड़ा, इंगोद आदि। मित्रों, राजस्थान स्थापत्य कला का धनी है। यहाँ के स्थापत्य कला की प्रमुख विशेषताओं में दुर्गों का निर्माण, हवेलियों का स्थापत्य तथा मंदिरों का स्थापत्य बेजोड़ है। आमेर, बूंदी, अजमेर, उदयपुर, जैसलमेर व कुंभलगढ़ आदि इसमें उल्लेखनीय स्थान रखते हैं।
आइए बात करते हैं दुर्ग, जिसे किला अथवा गढ़ आदि कहा जाता है। दुर्ग प्राय सामरिक दृष्टि से और सुरक्षा के लिए बनाए जाते हैं। राजस्थान को दुर्गों की भूमि कह दिया जाए तो कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी। सुरक्षा की दृष्टि से दुर्ग ऊंची पहाड़ियों पर, गहरी नदियों के किनारे अथवा मैदानी भागों में बनाए जाते थे। दुर्ग के निकट प्राय गहरी खाइयाँ भी बनाई जाती थी, जिनमें पानी भरकर जहरीले जानवर छोड़कर शत्रु को रोका जाता था। ये परिखा कही जाती थी, ध्यान रखना। दुर्ग शासकों के आवास, सेना व जनसामान्य के लोगों के रहने के लिए भी सुरक्षित स्थल थे। दुर्ग में कृषि, खाद्य भंडारण, वापी, कुंड, जलाशय इत्यादि की पर्याप्त व्यवस्था होने के कारण सैनिक योद्धा कई महीनों तक दुर्ग के सभी मार्ग बंद कर शत्रु सेना को छकाते रहते थे। राजस्थान में प्राय दुर्ग के लिए किला अथवा गढ़ शब्द का प्रयोग भी किया जाता है। बूंदी का दुर्ग अथवा बूंदी का तारागढ़। बूंदी शहर के उत्तरी छोर की पहाड़ी पर तेरह सौ चौवन ईस्वी में राव बरसिंह ने बूंदी दुर्ग को बनवाया था। दुर्ग के चारों तरफ सुदृढ़ प्रकोटा बना हुआ है। छत्रसाल महल, यंत्रशाला, चित्रशाला, बादल महल, अनिरुद्ध महल आदि के भित्ति चित्र देखते ही बनते हैं। भवनों की छतरियां, दरबार हॉल के अलंकृत स्तंभ स्थापत्य कला अनुपम है। बूंदी में जो चित्र दिखाई दे रहा है ये बाहर से देखा गया विहंगम दृश्य है। चित्रशाला यहाँ की प्रसिद्ध है। इस पर बहुत शानदार तरीके से चित्रकारी की गई की गई है। हाडौती में बूंदी की चित्रशाला पूरे राजस्थान में प्रसिद्ध है। चलिए मित्रों, बात करते हैं लोहागढ़ दुर्ग भरतपुर में स्थित है। इस दुर्ग का निर्माण भरतपुर के जाट वंश के महाराजा सूरजमल ने करवाया था। इसके चारों ओर मिट्टी की दोहरी डबल प्राचीर बनी हुई है, इसलिए इसे मिट्टी का दुर्ग भी कहते हैं। इस पर कई आक्रमण हुए, लेकिन इसे कोई भी जीत नहीं पाया, अतः इसे अजय दुर्ग भी कहा जाता है। राजस्थान का अजय दुर्ग और राजस्थान में मिट्टी का बना हुआ दुर्ग लोहागढ़ दुर्ग भरतपुर को कहा जाता है। रणथंभौर दुर्ग, जो चित्र आपको दिखाई दे रहा है वह रणथंभौर दुर्ग में स्थित त्रिनेत्र गणेश जी का के मंदिर का चित्र है। ऊंची पहाड़ी के शिखर पर रणथंभौर का दुर्गम व दुर्भेद्य दुर्ग स्थित है। बताया जाता है कि इस दुर्ग का निर्माण चौहान वंशीय शासकों ने करवाया। इस दुर्ग में नौलखा दरवाजा, हमीर महल, बत्तीस खंभों की छतरी आदि प्रमुख ऐतिहासिक स्थान हैं। यहाँ त्रिनेत्र गणेश का प्रसिद्ध मंदिर है। वर्तमान में यह दुर्ग तथा आसपास का वन क्षेत्र रणथंभौर बाघ परियोजना में आ जाने से इसके जीर्णोद्धार, संरक्षण एवं सुरक्षा पर विशेष ध्यान दिया जाता है। ये जो छतरी आपको दिखाई दे रही है यही बत्तीस खंभों की छतरी है। जालौर दुर्ग, पश्चिमी राजस्थान में सोनगरा चौहानों के शौर्य का प्रतीक जालौर दुर्ग अपनी प्राचीनता व सुदृढ़ता के लिए प्रसिद्ध है। पश्चिमी अरावली श्रृंखला की सोनगिरी पहाड़ी पर खड़े इस दुर्ग में चार दरवाजे हैं। इसका निर्माण दसवीं शताब्दी में परमार राजाओं धारावर्ष और मुंज, ध्यान रखना है, धारावर्ष और मुंज ने करवाया था। दुर्ग में कुएं हैं, कुंड हैं, मंदिर है व एक दरगाह भी बनी हुई है।
मित्रों, अब जो जिस दुर्ग की बात कर रहे हैं वह बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान इतिहास में रखता है। चित्तौड़गढ़ दुर्ग कहा जाता है कि गढ़ गढ़ चित्तौड़गढ़ और बाकी सब गढ़ैया। मध्यमिका नगरी के पतन के बाद चित्रकूट पहाड़ी पर सातवीं सदी में दुर्ग की नींव रखी गई। कालांतर में प्रतिहार, चालुक्य, परमार तथा सिसोदिया शासकों द्वारा इसका समय समय पर विकास और विस्तार होता रहा। यह दुर्ग मछली की आकृति का मत्स्याकार पहाड़ी पर स्थित है, जो सुदृढ़ प्राचीरों से, दीवारों से घिरा हुआ है। दुर्ग में सात प्रवेश द्वार हैं तथा राजमहल, कलात्मक मंदिर, जलाशय आदि बने हुए हैं। दुर्ग पर बने प्राचीन तीर्थ स्थल जिसे गोमुख कुंड कहते हैं, इसके उत्तर पूर्वी कोण पर कुंभा ने कीर्ति स्तंभ, जिसे विजय स्तंभ भी कहा जा सकता है, जो सैतालीस फीट वर्गाकार व 10 फीट ऊंची जगती, जगती का अर्थ चबूतरा, 122 फीट की ऊंचाई पर लिए नौ खंडों यानी नौ मंजिला इमारत हैं या स्मारक हैं, जो अपने स्थापत्य कला में बेजोड़ हैं। नौ मंजिला हैं और ये नौ खंडों के विजय स्तंभ में असंख्य देवी देवताओं की मूर्तियां बनी हुई हैं। इसीलिए इसे भारतीय मूर्ति कला का शब्दकोश भी कहा जाता है।
Thanks for watching friends. Video को लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें और देखते रहिए। इससे अगला वीडियो बहुत जल्द आने वाला है। ये Part-1 है, Part-2 बहुत जल्द आपके सामने आएगा।